नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। शुक्रवार के दिन इलायची और लौंग इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इलायची और लौंग की। लौंग जो तंत्र क्रियाओं में प्रयोग होता है और इलायची जो माँ लक्ष्मी जी को खींचती है, आकर्षित करता है, उनको बुलाती है। तो आज हम आपको खास प्रयोग बताएँगे इलायची और लौंग की। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ये वीडियो पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित है। जब माता लक्ष्मी जी हम पर प्रसन्न हो जाएँ तो चाहत हमारी छोटी पड़ जाती है, खुशियाँ ज़्यादा मिल जाती है, जितना चाहते हैं उससे कहीं ज़्यादा। और अगर प्रसन्न ना हो तो फिर घोर दरिद्रता का, गरीबी का सामना भी करना पड़ता है। कई बार हम छोटे-छोटे प्रयोग से माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर लेते हैं, अपना भाग्योदय खुद ही कर लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि कोई भी व्यक्ति राजयोग लेकर पैदा हुआ है और कोई दुर्योग लेकर। हर किसी के कुंडली में राजयोग दुर्योग दोनों ही होते हैं। समय को पहचानिए, क्योंकि राजयोग आपका चल रहा है, आपको पता नहीं है, लेकिन आपने देखा होगा कुछ समय ऐसा होता है आप जो भी काम करते हैं बहुत अच्छे से होते हैं। इसका मतलब है आपका अच्छा वक्त चल रहा है। तो उस समय को, उस वक्त को पहचान कर आपको खूब मेहनत करना चाहिए ताकि आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करें। और जब समय गड़बड़ चले तब विपरीत धारा में नहीं जाएं, बल्कि सिंपल तरीके से लाइफ को आगे बढ़ाएं। बस चले, दौड़ने की ज़्यादा उछल कूद करने की कोशिश ना करें। मेरे कहने का तात्पर्य आप समझ रहे होंगे। जब समय गड़बड़ हो तब शांत हो जाएं, स्थिर हो जाएं, और जब लगे कि समय सब कुछ ठीक हो रहा है तब एक बार फिर से प्रयास करिए। चूँकि आज हमने टॉपिक रखा है इलायची और लौंग की, तो घर में ये दोनों चीज़ होती है, इलायची और लौंग। और इलायची के प्रयोग से आप अपने शुक्र को मजबूत कर सकते हैं। तो शुक्रवार के दिन इलायची और लौंग का खास प्रयोग किया जाता है माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए, क्योंकि शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन माना जाता है और शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी जी को सबसे प्रिय दिन माना जाता है और सबसे प्रिय होता भी है। इस दिन जो हरी इलायची होती है, इसका प्रयोग करने से आपका शुक्र को बल मिलता है, मजबूती मिलती है। और शुक्र जब मजबूत हो जाते हैं तो व्यक्ति को सुख देते हैं, ऐश्वर्य देते हैं, भोग विलासता बढ़ाते हैं। यानी आप अच्छे से खाएंगे, आप अच्छे से कपड़े पहनेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। तो शुक्र को बेहतर करने के लिए छोटे-छोटे उपाय किए जाते हैं शुक्रवार के दिन। जैसे कि आप एक थोड़ा सा पानी ले लें और उसमें आप इलायची के कुछ दाने डाल लें और दो लौंग डाल दें, फिर उसे गर्म कर लें हल्का सा। अब इस पानी को नहाने के पानी में दो ढक्कन आप, दो ढक्कन आप यानी कि इस आप नहाने के पानी में डाल दें और बाकी आप किसी शीशी में, किसी बोतल में भर कर रख दें। और जब आप रोज़ाना नहाते हैं तो नहाने के पानी में दो ढक्कन आप डालकर नहाइए तो पवित्रता बढ़ेगा।
इस पानी के नहाने से भाग भी मजबूत होते हैं, शुक्र बेहतर होता है। तो ये थे कुछ सिंपल प्रयोग, लेकिन कई बार क्या होता है कि नौकरी शिक्षा में आप तरक्की नहीं कर पाते, तब इलायची का और लौंग का एक छोटा सा प्रयोग जरूर करें। देखिए, छोटी इलायची अगर आप चाहते हैं कि शिक्षा में खूब सफलता पाएँ तो छोटी इलायची और दो लौंग और मिश्री यानी कि मीठी वस्तुएं कुछ ले लें और आपके पास जो भी है आप छोटी इलायची से कुछ दाने निकाल कर दो लौंग ले लें फूल वाली, और इसको लेकर किसी पीपल के नीचे आप किसी भी दिन रख दें। हालांकि शुक्रवार के दिन अगर रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब अपनी पढ़ाई की मनोकामना यानी कहकर पीछे मुड़कर मत देखिए, और ये प्रयोग करने से शिक्षा की बाधाएं समाप्त होती है। वैसे तो जीवन में अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा तो विवाह के लिए भी एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। किसी भी शुक्रवार के दिन दो हरी इलायची, थोड़ी सी मीठी वस्तुएं या फिर सफ़ेद मिठाई, एक घी का दीपक लेकर आप किसी पवित्र नदी में, आप बहती नदी में वहाँ पर आप लेकर जाइए। कोई तालाब के किनारे भी जा सकते हैं या अगर नहीं है तो आप किसी मंदिर के पास भी जा सकते हैं। अब क्या करें, वहाँ पर दीपक जलाएं और आप हरी इलायची और ये लौंग और मीठी वस्तुएं किसी पत्ते के यानी पत्ते पे रख दें और आप वहीं पर सीढ़ियों पे रख दें मंदिर के पास। अगर नदी है तो नदी में प्रवाहित कर दें और तालाब है तो तालाब के किनारे रख दें। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख सुविधाएं में वृद्धि होगी और कई प्रकार की जो समस्याएं हैं वो वो जीवन में समाप्त हो जाएंगी और आपको लाभ होगा। अगर आपके वैवाहिक जीवन में समस्याएं चल रही है, पति पत्नी के बीच अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं, तब क्या करेंगे? तब इलायची और लौंग माता रानी को आप यानी कि माता लक्ष्मी जी को आप प्रत्येक शुक्रवार अर्पित करें और उसके दूसरे दिन आप इसका सेवन कर लें। आप यकीन मानिए खूब सारा प्यार उमड़ेगा, एक दूसरे के प्रति प्रेम बढ़ेगा और पति पत्नी में प्रेम बढ़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि नौकरी व्यापार खूब चले, इतना पैसा आए कि संभाल ना पाओ और रोडपति भी करोड़पति बन जाए, घर यानी यानी कि घर से गरीबी कोसों दूर हो जाए, तब आप क्या करेंगे? तब आपको एक छोटा सा काम करना है। माता लक्ष्मी जी को आप प्रत्येक शुक्रवार के दिन आप पूजा करते समय दो लौंग और दो इलायची अर्पित करने शुरू कर दीजिए। प्रत्येक शुक्रवार को आप ऐसा लगातार करिए और फिर आप शाम के समय यानी कि सुबह आप अर्पित करें या फिर आप शाम के समय अर्पित करें तो आप यानी कि दो चार घंटे बाद उस लौंग इलायची को उठा लें और उसे लाल धागे में आप बांध लें और फिर आप बांधने के बाद फिर माता लक्ष्मी जी के एक बार फिर से समर्पित कर दें, थोड़ी देर समर्पित करने के बाद, और फिर आप एक दीपक जला लीजिए। दीपक में ग्यारह बार इस यानी कि लौंग और इलायची से जो आपने माला बना रखी है, लेकिन इलायची साबुत होनी चाहिए, उसको दाने मत निकालिएगा। लौंग और इलायची को माला बना के फिर आप दीपक से ग्यारह बार उल्टे बार के और फिर आप इसे अपनी अलमारी धन के स्थान पर रख दें। इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। धन के स्रोत हमेशा बने रहेंगे, धन संपत्ति आश्रम में वृद्धि होगी। दोस्तों, लौंग और इलायची का ये अद्भुत प्रयोग अगर आप शुक्रवार के दिन करते हैं तो माता लक्ष्मी जी अतिशीघ्र प्रसन्न होती हैं और माता लक्ष्मी कृपा से धन धान में बरकत होती है और रोडपति भी बन जाते हैं करोड़पति, और साथ ही साथ गरीबी घर का रास्ता भूल जाती है।
लौंग जो तंत्र क्रियाओं में प्रयोग होता है और इलायची जो हमारे स्वास्थ्य वर्धक में काम में आती है। तो आप एक छोटा सा प्रयोग करें ताकि आपके घर में निगेटिविटी दूर हो जाए। अगर आपके घर में कोई किसी ने कुछ करा दिया, नज़र दोष या टोने टोटके का प्रभाव आपके घर में रहता है, तब आप क्या करेंगे? तब आप शुक्रवार के दिन क्या करें, लौंग और इलायची ले लें अपने दाहिने हाथ में और जिस व्यक्ति के ऊपर किसी प्रकार का कोई यानी कि छाया या फिर किसी प्रकार कोई तंत्र मंत्र नज़र दोष है तो आप उसके सर से तीन बार उल्टे बारिए और फिर इस लौंग इलायची को माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास रखिए और फिर एक घंटे बाद उठाकर फिर उस व्यक्ति के सर से ग्यारह बार उल्टे बार के और आप इसे किसी भी तिराहे में जाकर या फिर चौराहे में जाकर आप फेंक आइए या फिर आप अपने मुख्य दरवाजे के बाईं ओर भी फेंक सकते हैं। लौंग इलायची का ये अद्भुत प्रयोग न केवल आपको सुरक्षा और रक्षा करेगा बल्कि बाहरी निगेटिविटी से, नज़र दोष से, तंत्र मंत्र की बाधाओं से भी रक्षा करेगा। आप चाहें तो लौंग इलायची को आप माता लक्ष्मी के शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को आप अर्पित करें और फिर आप इसे एक ताबीज में बांधकर पहने तो हमेशा सदैव आपको रक्षा होती है बाहरी विपदाओं से, कष्टों से। आप शुक्रवार के दिन जब दीपक जलाते हैं माता लक्ष्मी जी को तो लौंग इलायची जरूर आप उसमें डाल दिया करें, इससे माता लक्ष्मी जी अतिशीघ्र प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, शुक्रवार के दिन इलायची और लौंग का ये प्रयोग जो आपको धनवान बना देता है और साथ ही साथ धन संपत्ति ऐश्वर्य में वृद्धि देता है। माता लक्ष्मी की अपार कृपा बरसती है। धन की कभी कभी धन की कोई कभी कमी नहीं रहती है। सदैव आपके पास धन आता जाता रहता है और नौकरी, बिजनेस, व्यापार खूब तेजी से बढ़ता है। व्यापार नहीं चल रहा या फिर व्यापार में कोई दिक्कत है तो आप माता लक्ष्मी को जब लौंग इलायची अर्पित करते हैं तो उस लौंग इलायची को अपने धन के स्थान पर रख दे, जहां व्यापार के गल्ले पे जहां आप पैसे वगैरह रखते हैं तो तेज़ी से व्यापार चलेगा। नौकरी नहीं मिल पा रही या फिर नौकरी में प्रमोशन नहीं हो रहा तो लौंग इलायची को आप अपनी जेब में रख कर जाएँ या फिर पर्स में शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करके तो जल्द आपकी नौकरी लगेगी और प्रमोशन के योग भी बनेंगे। तो दोस्तों, शुक्रवार के दिन लौंग इलायची का अद्भुत प्रयोग जरूर करिएगा, लाभ होगा, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।